LTIMindtree के नतीजे मिले जुले रहे। ब्रोकरेज फर्मों से जाने स्टॉक को खरीदे या बेचें। LTIMindtree पर नोमुरा ने रिड्यूस रेटिंग दी है। ब्रोकरेज ने इसके शेयर का लक्ष्य घटाकर तीन हजार नौ सौ चालीस रुपये प्रति शेयर तय किया है। ब्रोकरेज का कहना है कि ग्रोथ और मार्जिन पर क्यू एक एफ वाई चौबीस के नतीजे उम्मीद से कम रहे। एग्जीक्यूशन में सुस्ती को देखते हुए वित्त वर्ष 2024 में डबल डिजिट ग्रोथ की संभावना नहीं है। LTIMindtree LTIMindtree के नतीजे पहली तिमाही में मिले जुले रहे। कंपनी की constant currency revenue growth flat, margin में दिखा हल्का सुधार नजर आया। हालांकि तिमाही आधार पर कंपनी का शुद्ध मुनाफा एक हजार एक सौ तेरह दशमलव सात करोड़ रुपए से पैंतीस दशमलव सात परसेंट बढ़कर एक हजार एक सौ इक्यावन दशमलव पाँच करोड़ रुपए रहा, जबकि इसके एक हजार एक सौ चौरानवे करोड़ रुपए रहने का अनुमान था। कंपनी के मैनेजमेंट ने कहा, ग्राहक फैसले लेने में देरी कर रहे हैं। यूरोप में क्लाइंट्स डील समीक्षा कर रहे हैं। कंपनी जरूरत पड़ने पर क्षमता बढ़ाएगी। कंपनी इस महीने प्रमोशन प्रक्रिया शुरू करेगी। बड़ी डील की पाइपलाइन काफी मजबूत है। Citi on LTIMindtree Citi ने LTIMindtree पर बिकवाली की रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य चार हजार एक सौ साठ रुपये प्रति शेयर तय किया है। उनका कहना है कि तिमाही नतीजे अनुमान के मुताबिक रहे। मैनेजमेंट ने सतर्क टिप्पणी की है। क्यू चार एफ वाई तेईस में एक दशमलव तीन पाँच अरब डॉलर के ऑर्डर के मुकाबले क्यू एक एफ वाई चौबीस में एक डॉलर इकतालीस सेंट अरब डॉलर का ऑर्डर भविष्य के लिए अच्छा संकेत है। हालांकि तिमाही आधार पर कर्मचारियों की संख्या में गिरावट एक forward looking indicator. Nomura on LTIMindtree Nomura ने LTIMindtree पर रिड्यूस रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य घटाकर तीन हजार नौ सौ चालीस रुपये प्रति शेयर तय किया है। उनका कहना है कि क्यू एक एफ वाई चौबीस में नतीजे ग्रोथ और मार्जिन पर उम्मीद से कम रहे। एग्जीक्यूशन में सुस्ती को देखते हुए वित्त वर्ष 2024 में डबल डिजिट की वृद्धि की संभावना नहीं है, जबकि मार्जिन में सुधार की संभावना है। एफ वाई चौबीस पच्चीस के लिए इसका ई पी एस अनुमान दो परसेंट घटाया है। M S on LTIMindtree Morgan Stanley ने LTIMindtree पर ओवरवेट रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य घटाकर पाँच हजार चार सौ पचास रुपये प्रति शेयर तय किया है। उनका कहना है कि मैनेजमेंट ने अब वित्त वर्ष 2024 के लिए डबल डिजिट में ग्रोथ गाइडेंस लिया है। कंपनी ने एफ वाई चौबीस का मार्जिन बनाए रखा है।
JP Morgan on LTIMindtree. JP Morgan ने LTIMindtree पर अंडरवेट रेटिंग दी है। इसके शेयर का लक्ष्य तीन हजार आठ सौ रुपये प्रति शेयर तय किया है। उनका कहना है कि पहली तिमाही में मार्जिन अनुमान के मुताबिक होने के बावजूद भी आय अनुमान से कम रही। कंपनी को डील क्लोजर और कन्वर्जन में लगातार देरी देखने को मिल रही है।